दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि कैसे आप किसी भी PDF File में password लगा सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं एक PDF file मेरे पास है, ये वाली। जैसे ही मैं इसे ओपन करने लगता हूँ तो यहाँ पे मुझसे ये एक पासवर्ड डालने के लिए बोल रहा है। उस पासवर्ड को डालने के बाद ही ये PDF file ओपन हो पाएगी। तो आज मैं आपको एकदम आसान तरीके से यही बताऊंगा कि कैसे आप अपनी PDF file में पासवर्ड लगा सकते हैं। जैसे एक और फाइल मैं इसमें ले रहा हूँ, यहाँ पे आप देख सकते हैं एक दूसरी फाइल मेरे पास है और जैसे ही मैंने इसे ओपन किया इसमें कोई भी पासवर्ड अभी नहीं लगा है। तो अभी हम इस PDF file में पासवर्ड लगाने वाले हैं। तो इसके लिए आपको क्या करना है, एक एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। इस एप्लीकेशन के बारे में मैं आपको वीडियो के लास्ट में बताऊंगा, काफी शानदार एप्लीकेशन है। तो आपको सबसे पहले तो इस एप्लीकेशन को कुछ इस तरह से इंस्टॉल करके ओपन कर लेना है। ओपन होने के बाद यहाँ पे कुछ इस टाइप का इसमें इंटरफेस दिखाई पड़ता है। आपको क्या करना है, ऊपर की साइड यहाँ पे लेफ्ट साइड में आपको थ्री लाइन्स दिखाई दे रही होंगी। यहाँ पे इन थ्री लाइन्स में आपने सबसे पहले तो क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपने एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है पीडीएफ टूल्स वाला। तो यहाँ पे इसमें आपने पीडीएफ टूल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपको कई सारे इसमें ऑप्शंस दिखाई देने लगेंगे। आप यहाँ पे देख सकते हैं, आपने ये वाला ऑप्शन इसमें सेलेक्ट कर लेना है ऐड पासवर्ड वाला। तो यहाँ पे ऐड पासवर्ड वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक कर लेना है। तो जैसे ही आप यहाँ पे ऐड पासवर्ड वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आप ऑटोमेटिकली आपकी गैलरी में रिडायरेक्ट हो जाते हैं। जितने भी डॉक्यूमेंट आपकी गैलरी में है सब यहाँ पे आ जाते हैं। आपने अपना वो वाली PDF file इसमें चूज कर लेनी है या सेलेक्ट कर लेनी है जिस भी PDF file में आप पासवर्ड लगाना चाहते हैं। तो जैसे हमने ये वाली पीडीएफ अभी इसमें सेलेक्ट कर ली है, तो जैसे ही हमने यहाँ पे पीडीएफ सेलेक्ट की तो अभी ये हमसे पासवर्ड सेट करने के लिए बोल रहा है। तो जैसे आप यहाँ पे देख सकते हैं, हमने एक बार यहाँ पे अपना पासवर्ड सेट किया और दोबारा से वही पासवर्ड यहाँ पे दोबारा डाल दिया, मतलब दो बार हमने यहाँ पे पासवर्ड अपना डाल लेना है। इसके बाद आपने क्या करना है, ओके वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे आपने सेव वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेना है। और आप चाहे तो इस फाइल को रीनेम भी कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पे अगर हम क्लिक करते हैं तो इसका कोई अपने हिसाब से आप नाम भी रख सकते हैं। जैसे हमने इस PDF file का नया नाम रख दिया न्यू करके, और ओके वाले ऑप्शन पे आपने क्लिक करना है और यहाँ पे इस PDF file को आपने अभी सेव कर लेना है। तो यहाँ पे माई डॉक्यूमेंट वाले ऑप्शन पे अगर हम क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अभी ये हमसे बोल रहा है कि कौन सी लोकेशन में आपने ये PDF file सेव करनी है। यहाँ से आप नई लोकेशन भी इसमें चूज कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे अभी हम इसे कैमरा वाले फोल्डर में सेव कर रहे हैं। तो यहाँ पे कैमरा वाले फोल्डर में हमने जैसे ही क्लिक किया तो अभी ये हमारी PDF file password के साथ सेव हो रही है। तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं ये अभी हमारी जो PDF file है उसमें सक्सेसफुली पासवर्ड लग चुका है। डन वाले ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं और दोबारा से अगर आप गैलरी में जाके देखते हैं तो अभी यहाँ पे आप देख सकते हैं एक नया पीडीएफ आके यहाँ पे तैयार हो चुका है, जिसका नाम हमने रखा था न्यू करके। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं अभी ये न्यू वाले में इसमें पासवर्ड लग चुका है। तो इसके बाद कोई भी दूसरा बंदा जिसको आपका पासवर्ड नहीं पता है वो आपकी PDF file को ओपन नहीं कर पाएगा। और आपको पुरानी वाली जो आपकी PDF file है उसे डिलीट कर देना है। जिस PDF file में आपका पासवर्ड नहीं लगा हुआ था उसे आपने सक्सेसफुली डिलीट कर देना है। और सेम यही PDF file अभी नई बनके हमारे सामने तैयार हो चुकी है।
दोस्तों, इस एप्लीकेशन का नाम है डॉक्यूमेंट स्कैनर। आपने गूगल प्ले स्टोर पे जाना है और यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप कर लेना है डॉक्यूमेंट स्कैनर। तो यहाँ पे कई सारी एप्लीकेशंस आपके सामने आ जाती हैं। आपने इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना है। यहाँ पे आप देख सकते हैं इसका आइकन भी आप नोट कर सकते हैं, सेम यही एप्लीकेशन होनी चाहिए। काफ़ी शानदार एप्लीकेशन है। इसको इंस्टॉल करने का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दिया है, चाहे तो आप उस लिंक पे क्लिक करके इस एप्लीकेशन को डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं।
तो दोस्तों इस तरह से आप भी किसी भी PDF File में पासवर्ड लगा सकते हैं। धन्यवाद।